तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्रकाश की उत्क्रमणीयता मींस reversibility of light की। तो देखिए रिवर्सिबिलिटी, अब साफ साफ यार बोल रहा है रिवर्स मींस उलट देना। क्या उलट देना? अब कैसे उलट देना? तो सोचो, जैसे हम यहां से चल के यहां तक आए, ठीक है, और फिर हम हमने क्या किया, आपने हमसे कहा आप जाओ, हम फिर वापस आ गए। तो यही तो है reversibility of light, यानी कि जिस मार्ग पे पर आप आ रहे हैं उसी मार्ग पर क्या हो जाओ, वापस हो जाओ। कहां हो जाओ? वापस। तो यहां बस प्रकाश है। तो प्रकाश, अब देखो रिवर्सिबिलिटी बता रहे हैं क्या, कि जब कोई प्रकाश किरण कहां एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, अब क्या करो, अब उस प्रकाश किरण का जो मार्ग है वो उलट दो, तो जिस मार्ग पर आई थी उसी मार्ग पर बच्चा क्या हो जाएगी, वो वापस हो जाएगी। उसी मार्ग पर क्या हो जाएगी, वापस हो जाएगी। बस इसी कहानी को क्या कहते हैं, reversibility of light. क्या कहते हैं, reversibility of light. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दो माध्यमों के लिए देखेंगे और फिर हम तीन माध्यमों के लिए देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं दो माध्यमों के लिए। तो हमने बच्चा क्या कहा, हमारे पास कोई दो माध्यम है, कोई दो माध्यम है। एक तो वायु का माध्यम हमने ले लिया, हमने क्या कहा, वायु का विरल माध्यम। विरल और सघन तो जानते होंगे, विरल मीन्स दूर दूर और सघन मीन्स पास पास। पूर्ण आंतरिक परावर्तन में के लेक्चर में हमने काफी कुछ ये बताया है, आप वहां से देख लीजिएगा। अब बच्चा यहां पर हमने कहा कि हमारे पास है कांच का, क्या है, कांच का हमारे पास है सघन माध्यम। वायु का विरल लिया और कांच का क्या लिया, सघन माध्यम। ठीक है, तो उस लेक्चर में हमने प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन वाले लेक्चर में हमने सब कुछ बता रखा है इससे रिलेटेड। तो देखिए वहां पर हमने यह भी बताया है कि जब वायु से कांच में जाएगी, यानी कि विरल से सघन में प्रकाश किरण जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है, लेकिन बच्चा कहां, जब सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। तो आइए वही स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने कहा हमारी कोई लाइट रे है, यानी कि प्रकाश किरण, तो ये कहां बच्चा एक माध्यम से दूसरे माध्यम में आ रही है। तो कहां, वायु से कहां जा रही है ये, कांच में। तो हमने कहा अभिलंब की ओर ये थोड़ी सी क्या होगी, झुक जाएगी। तो देखिए ये अभिलंब की ओर थोड़ी सी बच्चा क्या हुई, झुक गई। तो ये तुम्हारा कौन सा, ये आपतित किरण है, तो आपतन कोण क्या बनेगा, आई। उसके बाद में ये अपवर्तित किरण, तो अपवर्तन कोण बच्चा मेरा क्या बनेगा, आर बनेगा। क्या बनेगा, आर बनेगा। ठीक है, आप चाहो तो पाथ भी ले लो। हमने कहा ये ए है, ये ओ है और ये क्या है, बी है। क्या है बच्चा? ये हमने कहा बी है। तो देखिए अभी पाथ इसका क्या था? ए ओ था। क्या ए ओ पर था? अब इसका पाथ क्या करिए, अब इसका, इसको उलट दीजिए। अभी देखो क्या, कैसे प्रकाश किरण इस तरीके से आ रही थी, ऐसे। अब क्या करो, अब इसको बैक करो, यानी कि उलट दो, क्योंकि हमने कहा उत्क्रमणीयता, रिवर्सिबिलिटी, यानी कि रिवर्स, उसको उलट दो। तो अभी कहां से ए से बी तक आई, अब बी से कहां इसको भेज दो, ए पर, ठीक है। तो देखिए अब बी ओ पाथ आप ले लीजिए। तो अब इसका पाथ बच्चा जब उल्टेंगे तो ये उसी मार्ग पर, जिस मार्ग पर आई थी उसी मार्ग पर क्या हो जाएगी, वापस हो जाएगी। बस एक बात ध्यान रखना, जब आई थी तो आपतन कोण आई और परावर्त ए, अपवर्तन कोण बच्चा क्या रहा, आर रहा। आपतन कोण आई और अपवर्तन कोण क्या रहा, आर रहा। लेकिन जब वापस जाएगी तो यहां से अब बीओ लोगे तो ये फिर अब इस साइड से आपतित होगी, क्या होगी, आपतित। तो आपतन कोण इस कंडीशन में क्या बनेगा, आपतन कोण लाल आपका क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, और अपवर्तन कोण कौन सा बन जाएगा, आई बन जाएगा। कौन बन जाएगा, आई बन जाएगा। क्या बन जाएगा, आई बन जाएगा। फिर इसमें हम स्नेल का नियम लगा देंगे। तो स्नेल का नियम याद रखना बच्चा क्या होता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब कोई प्रकाश किरण जाती है तो वन एन टू बराबर क्या होता है, आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का जो अनुपात होता है वो क्या होता है, अपवर्तनांक के बराबर होता है। आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात अपवर्तनांक के बराबर होता है। तो आइए यहां से देखते हैं, जब प्रकाश किरण बच्चा कहां जा रही है, पहले विरल से सघन में, यानी कि वायु से कहां जा रही है, कांच में जा रही है। तो लिख देते हैं कि जब, जब प्रकाश किरण, जब प्रकाश किरण कहां जा रही है, वायु से कांच में, वायु से कांच में जा रही है, जा रही है। तो वायु से कांच यानी कि वायु से सघन में जा रही है, ये विरल से सघन में जा रही है, तो बच्चा क्या होगा, देखिए तब स्नेल के नियम से वन एंड टू यानी कि ये पहला ये दूसरा, तो यहां पर वायु से कांच तो पहला वायु बना, वायु का मतलब बच्चा मेरा एयर और कांच का मतलब ग्लास यानी कि जी। तो एक नंबर कौन है, एयर यानी कि ए एन और जी। तो यहां से हम क्या कहेंगे, A N G, A N G बराबर कितना हो जाएगा, साइन आई बटे साइन are. इसको हमने कहा यह समीकरण नंबर है एक। अब हमने इसका मार्ग जब उलट दिया तब ये कहां जा रही है, अब कांच से कहां जाएगी, वायु में, यानी कि प्रकाश की उत्क्रमणीयता से। किससे बच्चा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता से, ठीक है, कहां जा रही है? कांच से कहां बच्चा जा रही है? हमने कहा कांच से कहां जा रही है? वायु में, यानी कि सघन से विरल में जा रही है। तो अभी हमने कहा अब आपतन कोण क्या बन जाएगा? आर बन जाएगा। तो यहां से देखिए, और कहा ग्लास से एयर, तो अब यही बन जाएगा जी एन ए। बच्चा क्या बन जाएगा? जी एन ए। और जी एन ए बराबर कितना हो जाएगा? ये आपतन कोण क्या रहेगा? आर। तो बच्चा ये हो जाएगा साइन are बटे अपवर्तन कोण का काम कौन करेगा? आई। तो ये बच्चा क्या हो जाएगा? साइन आई। ये हमने कह दिया समीकरण नंबर दो है। अब हम लोग क्या करेंगे? समीकरण एक गुणे दो। तो समीकरण एक क्या है? ए एन जी और गुणे क्या है? जी एन ए बराबर इधर से है साइन आई बटे साइन are और गुणे ये है आपका साइन are बटे लाल क्या है? साइन आई बटे क्या है? साइन आई। अब यहां से आप देखेंगे ये तो पूरा क्या हुआ, कट कैंसिल हो जाएगा। अब बचा क्या आपके पास? बचा ए एन जी गुणे जी एन ए बराबर बराबर आपके पास क्या बचा यहां से? एक बचा। क्या बचा बच्चा मेरा? एक बचा। अब यहीं से बनेगा ये ए एन जी बराबर क्या बन जाएगा? एक बटा जी एन ए। तो बच्चा यहां से ए एन जी बराबर क्या बच्चा? एक बटा जी एन ए। अब अगर जी एन ए निकालो तो जी एन ए बराबर क्या आ जाएगा? इसी प्रकार एक बटा ए एन जी। चाहो यहां पर लिख दो कि जी एन ए अगर हम निकालें तो जी एन ए बराबर एक बटा क्या बन जाएगा? ए एन जी। क्या बन गया? एक बटा ए एन जी। तो ये कितने माध्यम के लिए था? सिर्फ सिर्फ दो माध्यम के लिए। कितने माध्यमों के लिए लाल मेरा था? दो माध्यमों के लिए। अब हम निकालेंगे तीन माध्यमों के लिए। तो देखो तीन माध्यमों के लिए, तो वो तीन माध्यम हम लोग कौन कौन से लेंगे? हमने कहा कि पहला जो माध्यम है हमारे पास वो है वायु, दूसरा माध्यम है हमारे पास जल, और तीसरा माध्यम है हमारे पास कांच। पहला कौन सा है? वायु है। ठीक है, हमने कहा ये हमारे पास है वायु, पहला माध्यम है बच्चा हमारे पास ये वायु। ठीक है, वायु। दूसरा है हमारे पास जल, और तीसरा है हमारे पास कांच। क्या है? कांच। अब वायु से पहले कहां जाएगी? जल में प्रकाश किरण, फिर जल से कहां जाएगी? कांच में जाएगी, और फिर कांच से कहां जाएगी? वायु में जाएगी। तो देखिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमने क्या कि वही काम कि जब कोई प्रकाश किरण विरल से सघन में जाती है, कहां विरल से सघन में, तो बच्चा अभिलंब की ओर थोड़ा सा क्या होती है, झुक जाती है। अभिलंब की ओर थोड़ा सा क्या होती है, झुक जाती है। तो ये अगर आपतन कोण आई है तो इधर से ये आपका अपवर्तन कोण बच्चा क्या बनेगा, आर बनेगा। क्या बनेगा, आर बनेगा। अब देखिए, अब इसके बाद में अब क्या होगा, अब प्रकाश किरण कहां जाएगी, जल से, जल से कहां निकलेगी बच्चा, कहां बनेगी, जल से कहां निकल रही है, अब ये निकलेगी, देखिए जल से कहां जा रही है, कांच में। तो देखिए अगर कांच के कंपेयर में जल देखा जाए तो क्या है, ये जो है विरल है थोड़ा सा, तो फिर से वही फेनोमेना होगा, जब जल से कांच में आएगी तो अभिलंब की ओर ये थोड़ा सा बच्चा क्या होगी, झुक जाएगी। क्या होगी, झुक जाएगी। लेकिन यहां पर जो अपवर्तन कोण था आर, वो यहां किसका काम करेगा, वो काम करेगा आपतित किरण का। तो बच्चा यहां पर आपतित किरण देखिए क्या बनेगी, आर बनेगी। कौन बनेगी, आर, यानी कि आपतन कोण यहां पर क्या बना, आर, और यहां क्या हो जाएगा, ये अपवर्तन, अपवर्तन कोण बच्चा क्या हो जाएगा आपका, तो ये आर है तो हमने कह दिया ये क्या हो गया, आर डैश। क्या हो गया बच्चा, आर डैश। अब क्या होगा, अब फिर से वही कहानी, अब प्रकाश किरण जो है ये अब कहां, कांच से बच्चा कहां जाएगी, वायु में जाएगी। हमने क्या कहा, कांच से वायु में। तो देखो कांच से वायु में, तो कांच यहां क्या है, सघन, अब वायु क्या है, विरल। तो सघन से विरल में जाएगी तो अभिलंब से क्या होती थी, दूर हट जाती थी। तो ये आपका अभिलंब है, अब ये कांच से वायु में आ रही है तो बच्चा ये क्या हो गया, अभिलंब से दूर हट गई। लेकिन यहां पर जो आपतन कोण का काम करेगा वो कौन करेगा, ये आर डैश। तो ये हुआ बच्चा आर डैश, और इधर से ये आपका क्या हो गया, अपवर्तन कोण, ये क्या बना, आई बना। ये बच्चा मेरा क्या बन गया, आई बन गया। ठीक है, अब थोड़ा फिगर को कहो सजा देते हैं, यहां जल वल चाहो अपना भर भरा लो, ये हमने कह दिया ये है हमारा जल है। ठीक है, और यहां पर ये कांच है, चाहो जैसा भी जो चाहो सजाना, लिख तो हमने दिए ही है, हमने कह दिया ये है हमारी कांच है, कैसा भी बना लो, हमने ये ऐसा मान लिया। ठीक है, और वो ऊपर जो है वो क्या है, एयर है। ठीक है, तो अब फिर से वही तो लिखेंगे, जब जब प्रकाश जब प्रकाश किरण, जब प्रकाश किरण कहाँ बच्चा जा रही है? वायु से जल में। कहाँ जा रही है? वायु से जल में। तो देखिए, वायु से जल में जा रही है तो वायु क्या होता है? एयर। क्या होता है? एयर, यानी कि ए एन कहाँ जा रही है? जल में, यानी कि जल का वाटर। तो ए एन डब्ल्यू बराबर क्या होता है स्नेल नियम से? साइन आई बटे साइन आर, यानी कि आपतन कोण। तो आपतन कोण बच्चा क्या है? आई। तो साइन आई बटे अपवर्तन कोण क्या है? आर. तो ये क्या हो गया? साइन आर. ठीक है, ये हो गया साइन आर. अब इसको हम क्या बना देंगे? हमने कहा ये हमारा समीकरण एक है। अब प्रकाश किरण, प्रकाश किरण, प्रकाश किरण कहाँ जा रही है बच्चा? जब जल से कांच में। प्रकाश किरण जल से कहाँ जा रही है? जल से कांच में, जल से कांच में। तो फिर स्नेल नियम से, तो जल मतलब वाटर कहाँ जा रही है? कांच मतलब ग्लास, डब्ल्यू एन जी बराबर। अब यहाँ देखो आपतन कोण कौन सा काम करेगा? आर. तो साइन आर बटे बच्चा ये क्या है? आर डैश. तो साइन आर डैश, ये हमने कहा समीकरण नंबर बन गया दो। अब कहाँ जा रही है? कांच से पुनः जा रही है वायु में। कहाँ? कांच से अब बच्चा कहाँ जा रही है? वायु में। तो कांच से जब कहाँ जा रही है बच्चा मेरा? कांच से जा रही है वायु में। तो कांच से वायु में जब जा रही है तब देखो कांच मतलब ग्लास, यानी कि जी एन कहाँ जा रही है? वायु, यानी कि एयर। जी एन ए बराबर कितना हो जाएगा? अब यहाँ से आपतन कोण क्या है? यानी कि आपतन कोण की ज्या, तो साइन आर, और उसके बाद में अपवर्तन कोण बच्चा क्या बनेगा यहाँ से? साइन आई। ये हमने कह दिया समीकरण नंबर क्या है? तीन। अब क्या करेंगे? वही काम, समीकरण एक गुणे दो गुणे तीन, समीकरणों को गुणा कर डालो। तो गुणा करेंगे तो पहला क्या है? ए एन डब्ल्यू गुणे डब्ल्यू एन जी गुणे G N G N A बराबर, इधर से देखो बच्चा पहला क्या है? साइन आई बटा साइन आर गुणे साइन आर बटा साइन आर डैश, फिर गुणे क्या है? साइन आर बटे साइन आई बटे बच्चा क्या साइन आई। तो ध्यान से देखो ये आई आई आर आर, ठीक है, और उसके बाद में ये तुम्हारा आ, आर डैश, आर डैश क्या था, आई बटा आर, फिर बच्चा हमने लिया था आर बटा आर डैश और आर बटा आर डैश, और उसके बाद में ये आर डैश था, क्या था, आर डैश। तो यहां पर बच्चा क्या रहा, ये तुम्हारा हो गया आर डैश। तो ये आर डैश से ये आर डैश और ये आर से आर क्या हो गए, खत्म हो गए। ठीक है, अब देखो बचा क्या बच्चा, तो बचा ए एन डब्ल्यू गुणे डब्ल्यू एन जी गुणे जी एन ए बराबर, ये सब कैंसिल होके आप देख रहे हैं क्या आया, एक आया। क्या बच्चा आया, एक आया। ठीक है, तो अब क्या करो, एक काम करो, यहां देखिए एक दो, इसको चाहो बना दो समीकरण नंबर तीन, ये जो पहले लाए थे दो माध्यमों के लिए, इसको बना दो क्या, चार बना दो। ठीक है, तो समीकरण तीन से यहां लिख दो समीकरण तीन से, तो देखो ए एन डब्ल्यू गुणे डब्ल्यू एन जी गुणे समीकरण तीन से जी एन ए था one upon A N G, क्या है बच्चा, one upon A N G बराबर क्या चल रहा है, एक। तो अब यहां से देखो, अगर ए एन जी इधर है बटे में, इधर आएगा तो कहां हो जाएगा, गुणे में, और ए एन डब्ल्यू इधर है गुणे में, इधर आएगा बटे में। तो अगर हम डब्ल्यू एन जी फाइंड करें तो हम क्या कहेंगे, डब्ल्यू एन जी बराबर, तो ए एन जी बटे में है, इधर आएगा गुणे में हो जाएगा, तो ए एन जी अपॉन बच्चा क्या हो जाएगा, ए एन डब्ल्यू, क्या हो गया, A N G upon A N W. तो बच्चा यही थी हमारी प्रकाश की उत्क्रमणीयता के लिए। तो एक बार मैं पुनः बता देता हूं उत्क्रमणीयता क्या होती है। देखिए, जब कोई प्रकाश किरण कहां एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, ठीक है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, और उस प्रकाश किरण का क्या करें हम, मार्ग जो है वो क्या करें, उलट दें, तो वो उसी मार्ग पर क्या वापस हो जाती है। इसी को क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं reversibility of light. क्या कहते हैं बच्चा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।